आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, हमारे पास एक क्वेश्चन दे रखा है। इसमें बोला गया कि एक convex lens है जिसकी focal length 10 centimetre है, coaxially प्लेस्ड किया गया 5 centimetre away from a concave lens जिसकी focal length दे रखी है 10 सेंटीमीटर। ठीक है, बोला गया कि ऑब्जेक्ट को प्लेस किया गया 30 centimetre in front of convex lens. ठीक है, convex lens के सामने 30 सेंटीमीटर डिस्टेंस पे प्लेस किया गया है। तो क्वेश्चन बोला गया find the position of the final image formed by combination of system, मतलब इस कॉम्बिनेशन से फाइनल इमेज जो फॉर्म होगा उसकी पोजीशन फाइंड करने के लिए बोली गई। तो सपोज करो ये हमारे पास एक कन्वेक्स लेंस है और सपोज करते हैं कि यहाँ पे एक concave lens भी इस तरीके से प्लेस्ड किया गया है। ठीक है, दोनों को एक्सियली प्लेस्ड किया गया, मतलब दोनों की जो एक्सिस होगी वो क्या होगी, सेम होगी। तो सपोज करो ये एक्सिस है, ठीक है, इसकी focal length जो दे रखी है कन ये कितनी दे रखी है, प्लस में हो जाएगा 10 सेंटीमीटर, क्योंकि कन्वर्जिंग लेंस होता है और concave lens क्या होता है, कन ये होता है डाइवर्जिंग लेंस, तो इसलिए इसका होगा माइनस टेन सेंटीमीटर, मतलब निगेटिव होगी focal length. ठीक है, एक ऑब्जेक्ट को 30 सेंटीमीटर मतलब यहाँ पे प्लेस्ड किया गया। ठीक है, मतलब ये सपोज कर लेते हैं ऑब्जेक्ट है, यहाँ से 30 सेंटीमीटर डिस्टेंस पे इसे प्लेस्ड किया गया, कुछ इस तरीके से। ठीक है, तो यहाँ पे हमसे पूछा गया कि जो फाइनल इमेज बनेगा, तो फाइनल इमेज कौन बनाएगा। पहला तो इसका इमेज कहीं बनेगा, सपोज करो कहीं यहाँ पे इमेज बनती है। ठीक है, इन दोनों के बीच की डिस्टेंस 5 सेंटीमीटर है, तो सपोज करते हैं कि कहीं यहाँ पे इमेज बनती है, दैट इज आई डैश. ठीक है, अगर आई डैश यहाँ पे बनती है, यहाँ से वी डैश डिस्टेंस में, तो ये आई डैश इसके लिए क्या काम करेगा, आई डैश इसके लिए हो जाएगा ऑब्जेक्ट का काम करेगा। ठीक है, फिर उसकी जो ये इमेज बनाएगा वो फाइनल इमेज होगा। ठीक है, तो let I dash is image formed by image formed by convex lens. ये किसके द्वारा बनाया गया इमेज है, convex lens. तो इसकी जो इमेज डिस्टेंस हो जाएगी वो वी डैश हमने लेके रखा है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, इसमें अब लेंस फार्मूला अप्लाई करते हैं। तो लेंस फार्मूला के अकॉर्डिंग क्या हो जाएगा, one by V minus one by U, यहाँ पे वी डैश करना होगा, equals to one by F. ठीक है, focal length इसका, तो one by V dash minus one by U, U कितनी हो जाएगी हमारे पास, माइनस थर्टी हुआ, क्योंकि देखिए लाइट रेज तो इस डायरेक्शन में ट्रेवल करेगी और आप इसके अपोजिट डिस्टेंस मेजर कर रहे हो, तो आपको क्या लेना होगा, निगेटिव लेना पड़ेगा। ठीक, ठीक है, तो ये माइनस वन बाई टेन हो गया, इक्वल्स टू focal length तो इसकी positive sorry minus one by thirty हो जाएगी ये, और focal length इसकी पॉजिटिव में कितना टेन है तो वन बाई टेन हो गया। ठीक है, तो one by V dash equals to क्या हो जाएगा, one by ten minus one by thirty. ठीक है, इसको सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगी कितनी एलसीएम इसकी थर्टी आ जाएगी, this will be three minus one. ठीक है, तो वी डैश की वैल्यू आ जाएगी यहाँ से फिफ्टीन सेंटीमीटर। ठीक है, क्योंकि टू अपॉन थर्टी आएगी, फिर उसको चेंज करोगे तो फिफ्टीन सेंटीमीटर। अब पॉजिटिव में आया मतलब क्या आया, वो यहाँ से ऑप्टिकल सेंटर सपोज करो ये है, तो यहाँ से इस इस डायरेक्शन में फिफ्टीन सेंटीमीटर पे इमेज बनेगा, मतलब यहाँ पे। तो ये पूरी डिस्टेंस हमारे पास कितनी आ गई, दैट इज़ फिफ्टीन सेंटीमीटर हो गई। ठीक है, तो इसकी जो यहाँ से ये वाली जो दूसरा वाला लेंस है concave lens, ये कौन सी लेंस है हमारे पास, concave lens, यहाँ से कितनी डिस्टेंस हो जाएगी, पाँच सेंटीमीटर तो ये पहले ही हो गई, तो ये कितनी बचेगी हमारे पास, टेन सेंटीमीटर, और ये हो जाएगा यू डैश। ठीक है, तो आप बोल सकते हो now I dash will be object, will be object, ठीक है, फॉर concave lens, ये concave lens के लिए ऑब्जेक्ट हो जाएगा, तो इसलिए इसके लिए जो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस यू डैश हो जाएगा, ठीक है, वो माइनस एक ये पॉजिटिव में लेना होगा, ठीक है, क्योंकि आप यहाँ से डिस्टेंस तो इधर मेजर करोगे, लाइट रेस तो अभी भी इधर ही ट्रेवल कर रही है। ठीक है, तो ये पॉजिटिव में आ जाएगा, कितना आ जाएगा, V dash minus five centimetre. ठीक है, तो ये कितना आ जाएगा, पंद्रह माइनस पाँच सेंटीमीटर, और ये यू डैश की वैल्यू कितनी आ जाएगी आपके पास, that will be equals to ten centimetre आ जाएगा। ठीक है, यू डैश आ गई आपके पास टेन सेंटीमीटर, तो इसके द्वारा जो फाइनल इमेज बनेगा वो हो जाएगा इमेज। ठीक है, तो ये जो इमेज बनाएगा, तो इसमें लेंस फार्मूला अप्लाई करते हैं। नाउ लेंस फार्मूला अप्लाई करते हैं। ठीक है, तो लेंस फार्मूला आप अप्लाई करोगे तो इसके लिए क्या लिखोगे, one by V minus one by U dash equals to one by F. ठीक है, अब यहाँ पे देखिए one by V minus one by कितना हो जाएगा ये, यू डैश की जगह पे आप कितना लिखोगे, ten equals to one by minus ten लिखोगे। ठीक है, कितना लिखोगे इसके लिए, वन बाई माइनस टेन हमें लिखना होगा। तो अगर हम माइनस टेन लिखते हैं तो वन बाई वी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, जीरो आ जाएगी। ठीक है, और यहाँ से आप बोल सकते हो कि जो v की वैल्यू आएगी दैट इज़ इनफाइनाइट हो जाएगा। ठीक है, v की वैल्यू क्या आ जाएगी, इनफाइनाइट, मतलब v की वैल्यू इनफाइनाइट मतलब जो इसका इमेज बनेगा फाइनल इमेज कहाँ पे बनने वाला है, एट इनफाइनाइट पे बनने वाला है। ठीक है, देखिए, और इनफाइनाइट पे बनने का कारण क्या है कि ये एक तरह से इसके फोकस पे आ जाएगा, समझ रहे हो? क्योंकि देखो ये इसकी focal length टेन सेंटीमीटर है, ठीक है। तो फोकल अगर यहाँ पे दोनों फोकस होता है, इधर एफ होता है, फिर इधर भी एफ होता है, इधर टू एफ होता है, क्योंकि दोनों तरफ इसका रिफ्रैक्टिंग सरफेस होता है, ठीक है। तो यहाँ पे ये इसके focal length पे होता है, फोकल अगर कोई पॉइंट फोकस पे रखोगे तो इसकी इमेज तो ऐसे भी इनफाइनाइट पे बनती है, तो वहाँ से भी हम इसका दिमाग लगा सकते थे। तो इसकी जो पोजीशन आएगी वो क्या होगी, final image will be formed, final image will be formed at infinite, ठीक है, एट इनफाइनाइट, ठीक है। फाइनल इमेज कहाँ फॉर्म करेगा, इनफाइनाइट पे, और यही हमारा आंसर होगा। तो आई होप आपको ये चीज़ें समझ में आ गई होगी। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।